अब हम लोग स्टार्ट करेंगे question number फोर्टीन। राम और श्याम एक फर्म में साझेदार थे, उनकी पूंजी क्रमशः बीस हज़ार तथा तीस हज़ार थी। उन्होंने अनुज को साझेदार में एक बटा चार के लिए प्रवेश देने का निश्चय इस शर्त पर किया कि वे पंद्रह हज़ार पूंजी के तथा बीस हज़ार ख्याति के रूप में लाएगा। अनुबंध में संपूर्ण पूंजी का भुगतान कर दिया, परंतु वो ख्याति के बारह हज़ार ही ला सका। उपरोक्त सूचनाओं की आवश्यक रोजाना प्रविष्टियाँ कीजिए, साझेदारों के पूंजी खाते तथा अनुज का चालू खाता बनाइए। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। question number फोर्टीन का यहाँ पे सोल्यूशन दिया है। Suppose total profit is one, तो one minus one by four यानी एक बटा चार हिस्सा के लिए था तो आएगा तीन बटा चार। तो राम का एक बटा दो था, गुणे तीन बटा चार करेंगे तो इसका हो जाएगा तीन बटा आठ, और श्याम का एक बटा दो हिस्सा था, बराबर के साझेदार हैं, गुणे तीन बटा चार करेंगे तो इसका भी हो जाएगा तीन बटा आठ। तीनों पार्टनर्स के यहाँ पे रेशियो बन गए हैं three is to three is to two, तो ये रेशियो बन गया है। तो अब हम लोग जनरल एंट्री देख लेते हैं। तो पहला जनरल एंट्री है cash account debit to Anuj capital account, तो ये पंद्रह हज़ार है, तो पंद्रह हज़ार डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड हम लोग इस चीज़ को लिख देंगे। दूसरी एंट्री में हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर है cash account debit to profit of goodwill account, बारह बारह हज़ार से है तो बारह बारह हज़ार से इनको डेबिट और क्रेडिट कर देंगे। तीसरी एंट्री में है premium of goodwill of account debit to Ram capital account to Shyam's capital account, बारह हज़ार है तो दोनों बराबर बराबर बांट लेंगे तो छः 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 हज़ार हो जाएगा, एक का छः हज़ार यानी राम का छः हज़ार और श्याम का भी छः हज़ार हो जाएगा। नेक्स्ट एंट्री है Ajay's capital account debit to Ram's capital account to Shyam's capital account, तो आठ हज़ार था तो आठ हज़ार को अगर एक बटा दो में बांटेंगे तो चार हज़ार राम्स के कैपिटल में जाएगा और चार हज़ार श्याम्स के कैपिटल में चला जाएगा। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को, तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के डेबिट साइड देख लेते हैं तो टू बैलेंस सीडी है अस्सी हज़ार, चालीस हज़ार और पंद्रह हज़ार, और इसके क्रेडिट साइड में देख लेते हैं तो बाई बैलेंस बीडी है पहले बीस हज़ार और तीस हज़ार, अनुज का कुछ नहीं है। तो फिर ये देखिए बाई बैंक है क्योंकि पंद्रह हज़ार ला रहा है अनुज तो इसीलिए उसके कॉलम में पंद्रह हज़ार है। फिर by profit of goodwill account देखिए छः छः हज़ार था तो उस चीज़ को छः छः हज़ार हम लोग यहाँ पर दोनों के कॉलम में लिख दिए। फिर इसके बाद बाई अनुज, अनुज ने दिया तो उसको देखिए चार चार हज़ार यानी आठ हज़ार था तो चार चार हज़ार देखिए राम और श्याम के अकाउंट में क्रेडिट कर दिया गया है। हम लोग इसका देखिए यहाँ पे टोटल कर देंगे। अनुज का करंट अकाउंट देख लेते हैं हम लोग। तो देखिए यहाँ पे अनुज का जब करंट अकाउंट देखेंगे तो देखिए यहाँ पे टू राम्स चार हज़ार से है, टू श्याम्स चार हज़ार से है, तो इसका बाई बैलेंस बीडी आठ हज़ार था तो आठ हज़ार क्रेडिट में था, तो दोनों को इधर देखिए यहाँ पे राम और श्याम में दे दिया, दे दिया गया है, तो ये अकाउंट इसका करंट अकाउंट बराबर आ गया है, आठ हज़ार डेबिट में और आठ हज़ार क्रेडिट में, दोनों साइड देखिए यहाँ पे बराबर आ गया है।